वेलकम तो माई यूट्यूब चैनल प्रसंजित पारिक लेट्स बिगीन हेलो एब्रिवन आज की इस बीडिये लेशन में हम लोग क्लास टेंथ की गणिद विशाई से अध्याय नौ तिरकॉण मिति के कुछ वनुपरयोग अध्याय से एक क्वेस्चन को लेते हैं और इसको सॉल्ब करते हैं तो आईए देखते हैं क्वेस्चन क्या है क्वेस्चन है सरकस का एक कलाकार एक 20 मीटर लंबी डूरी पर चड़ रहा है जो अच्छी तरह से तनी हुई है और भूमी पर सिधे लगे खंभे के सिखर से पंधा हुआ है यदि भूमी स्तर के साथ डोर द्वारा बनाया गया कौन 30 डिगरी का हो तो खंभे की उचाई ग्याद किजिए तो यह रहा हम लोगों का क्वेस्चन और साथी साथ एक फिगर दिया गया है सबसे पहले हम लोगों को यह क्वेस्चन को अच्छी तरह से समझनी है आई आकृति को देखते हुए इस क्वेस्चन को समझते हैं प्रस्ण के अनुसार एक कलाकार जो 20 मीटर लंबी डोरी पर चड़ रहा है वह लंबी डोरी एसी है इस अकृति में वह लंबी डोरी एसी है तथा वह डोरी एक खंभेखे सिकर से बंधी हुई है और इस अकृति में वह खंभा ए बी है जिसका सिकर ए है इस डोरी के दूसरा छोर सी भूमी के साथ 30 डिगर के कौन बना रही है एवं यहां बी सी हम लोगों की 36 रेखा है 36 रेखा यानिकी भूमी है भूमी को हम लोग हमें सा 36 यानिकी होराइजन मानते हैं तो यहां पर हमें एक राइट एंगल ट्राइंगल एबी सी प्राप्तोरी है जो कि हम लोगों को अल्रेडी दिया गया है इस ट्राइंगल ABC में कार्ण AC 20 मिटर है तथा नियून कॉन सी 30 डिगर के है तामलोग त्रिकॉन मित्ती का यूज करके AB की लंबाई यानि की खंबे की उचाई आसानी से ज्याद कर सकते हैं तो चलिए खंबे की उचाई ज्याद करते हैं माना खंबे की उचाई equal to AB डोरी की लंबाई AC कितनी है 20 मिटर है तथा थीटा जो एंगल है 30 डिगरी है एंगल सी और नियन कॉन 30 डिगरी है अब यहाँ पर हमें AB की उचाई ग्याद करनी है अब इस प्रकार के प्रसनों में जब एक राइट अंगल ट्रेंगल मनती है जिसमें एक नियून कॉन एवं कोई भी एक भुजा जिसकी लंबाई दी हुई रहती है तो उसमें जो भुजा ग्याद करनी होती है उस भुजा को दी हुई भुजा के साथ रिलेट करनी पड़ती है उनके बीच कोई रिलेशन ढूर्णनी पड़ती है जिसमें थीटा यानि के कॉन का भी संबंध हो यहां ट्राइंगल ABC में AB भुजा ग्याद करनी है एवं AC भुजा की लंबाई दी गई है तो हम लोग AB भुजा एवं AC भुजा का अनुपात यानि की त्रिकोंड मित्यों अनुपात को देखेंगे जिसमें एंगल थीटा भी मौजूद होगी इस त्रिबुज में AB पर्पिंडिकुलार है तथा AC हाइपोटनियूज है तो पर्पिंडिकुलार अपन हाइपोटनियूज होती है साइन थिटा या कह सकते हैं हाइपोटनियूज अपन पर्पिंडिकुलार होती है कोसे थिटा ताम लोग साइन थिटा या कोसे थिटा किस यहां पर थीटा 30 डिगरी है यान के कौन सी 30 डिगरी है तो साइन 30 डिगरी इक्वल टू ए बी आपन एसी कितनी है 20 20 मीटर आप हम लोग साइन 30 डिगरी की बहलू जानते हैं तो साइन 30 डिगरी के इस्तान पर हम लो लिखेंगे 30 डिगरी की बहलू 1 बाइ 2 इक्वल टू A B अपन 20 मीटर यहां पर क्रोस माल्तिप्लिकेस्न करेंगे तो हमें A B प्राप्त हो जाएगी A B इक्वल टू 20 मीटर अपन 2 2 से 20 को डिभाइड करेंगे 2 अंजा 2 तो टेंजा 20 तो हमें A B प्राप्त हो गई 10 मीटर और थाथ हमें खंभे की उचाई प्राप्त हो गई तो खंभे की उचाई equal to AB equal to 10 meter I hope आपको इस तरह के प्रसनों को हल करने का concept समझ में आ गया होगा So, don't forget to subscribe my channel Thank you, thanks for watching and keep watching